दोस्तों, आज हम बात करेंगे Mika, जो कि दुनिया की पहली Humanoid robot CEO है, उसके बारे में और कैसे वो भविष्य में लीडरशिप को चेंज कर सकती है। तो Mika एक Humanoid robot है जिसे डेवलप किया है हैंसन रोबोटिक्स ने, जो कि एक हांगकांग बेस्ड कंपनी है। और अभी Mika को पॉलिश रम कंपनी ने अपना सीईओ नियुक्त किया है। तो आइए इसके बारे में डिटेल में जानते हैं। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कई एरियाज में ह्यूमंस को रिप्लेस कर रही है और ये पहला स्टेप है किसी कंपनी के सीईओ को रिप्लेस करने का। और इसके कंपनी को कई सारे बेनिफिट्स भी हो सकते हैं Mika को अपॉइंट करने के। तो सबसे पहला है एफिशिएंसी। Mika बड़ी मात्रा में डेटा को रियल टाइम में प्रोसेस कर सकती है, इसी के साथ मार्केट ट्रेंड्स का भी एनालिसिस कर सकती है और जो भी मार्केट ट्रेंड्स का प्रभाव पड़ने वाला है बिजनेसेस पर उसको समझते हुए एक्यूरेट डिसीजंस भी ले सकती है और किसी एक नॉर्मल ह्यूमन के कंपैरिजन में काफ़ी फास्ट होने वाला है। दूसरा है प्रेसीजन। Mika ह्यूमन इमोशन से पूरी तरह से मुक्त है और वो डेटा के बेस पर डिसीजन लेगी और बिना कोई पर्सनल बायस के डिसीजन ले सकती है और बिजनेसेस को आगे बढ़ा सकती है। तीसरा पॉइंट है ट्वेंटी फोर सेवन अवेलेबिलिटी। अगर कोई कंपनी ह्यूमन सीईओ को अपॉइंट करती है तो वो वीक के फाइव दिन ही काम करेगा और उसके काम करने की भी एक समय सीमा होगी। पर Mika जो एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस Humanoid robot है वो ट्वेंटी फोर सेवन यानी चौबीसों घंटे सातों दिन कंपनी में काम कर सकती है और इसे आप समझ ही सकते हैं कि कंपनी का मैनेजमेंट कितना स्ट्रांग हो सकता है और कंपनी कितनी ज़्यादा ग्रो कर सकती है। चौथा है वैल्यू ड्रिवन इंसाइट्स। आप सभी जानते हैं कि एक Humanoid robot बड़ी मात्रा में डेटा को एनालाइज कर सकता है जो कि किसी एक नॉर्मल ह्यूमन के कंपैरिजन में थाउजेंड टाइम्स ज़्यादा हो सकता है, जिसके जरिए कंपनी अपने प्रोडक्ट्स, सर्विसेज और कस्टमर्स के बिहेवियर को काफ़ी आसानी से समझ सकती है और बेहतर डिसीजन ले सकती है। एंड फिफ्थ पॉइंट है ग्लोबल रीच। अगर कोई कंपनी का ह्यूमन सीईओ होता है तो जनरली वो लिमिटेड नंबर ऑफ लैंग्वेजेस समझ सकता है, पर Mika के साथ ऐसी कोई परेशानी नहीं आने वाली। वो दुनिया भर में सारी लैंग्वेजेस में बात कर सकती है, देश के और दुनिया के किसी भी कोने से बिजनेस कर सकती है और लोगों से बात करके नए कॉन्ट्रैक्ट्स हासिल कर सकती है और बिजनेस को एक्सपेंड कर सकती है। और अभी तो ऐसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस Humanoid robot की सिर्फ शुरुआत ही हुई है, आने वाले दस बीस साल में ये कहाँ जाने वाला है कोई नहीं जानता। Mika आने वाले समय में या उसके जैसे रोबोट्स आने वाले समय में कंपनी के मैनेजमेंट को पूरी तरीके से चेंज कर सकते हैं। पर Mika जैसे रोबोट्स को मेंटेन करना अभी लोगों की ज़रूरत है, पर आने वाले समय में उसकी भी ज़रूरत नहीं रहेगी। तो Mika एक नए युग की शुरुआत है। आपके क्या मानना है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और आने वाली videos को देखने के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe कर सकते हैं। Thank You.